ग्राम से लेकर के और 1 केजी के बीच में जो भी आइटम पैक होते हैं उन सभी से रिलेटेड सारी मशीन हमारे पास मिल जाएंगी। आपको 1 ग्राम, 5 ग्राम, 20 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम, 1 केजी या 2 केजी भी पैक करना हो उसके लिए भी हम आपको मशीन दे देंगे। आज की डेट में फूड आइटम जो भी आ रहे हैं मोस्टली पाउच में पैक होके आ रहे हैं, तो पैकिंग मशीन तो आज की डेट में ये लगा लो एक ज़रूरत ही बन गई है हर क्षेत्र के लिए।
जी।
तो आप किसी भी क्षेत्र में ले जाकर के अपना कोई भी व्यापार करके अपना काम स्टार्ट कर सकते हो।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Delhi NCR में। दोस्तों मैं Ranjeet, मैं आपको लेके आया हूँ Noida, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है और यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है पैकिंग मशीन की। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप हमारे पीछे देख रहे हैं ढेरों सारी मशीन है जिससे आप पैकिंग कर सकते हैं। चाहे आपको कुछ भी पैकिंग करना हो, मसाले से लेके कुरकुरे, चिप्स, नमकीन, तो मशीनों की जरूरत पड़ती है। हमारे साथ में आज सबीर जी हैं जो यहाँ के ऑनर हैं। सर कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया सर। नमस्कार दोस्तों, मैं साबिर खान और मेरी कंपनी का नाम है Royal Food Processing and Packaging Machines. ये कंपनी 12 साल पुरानी है और ये कंपनी पैकेजिंग मशीन्स के अलावा कुरकुरे, चिप्स, नमकीन, पप्स, चाय, मसाले पूरे प्लांट बनाती है। हमारे पास हर वैरायटी की मशीन आपको मिलेगी जो 10 ग्राम से लेके 1 किलो तक की भी होती है। जैसी कैपेसिटी क्लाइंट की होती है उस तरह की हम मशीन डेवलप करते हैं, बनाते हैं। हमारे पास लो बजट से लेके हाई बजट तक सभी तरह की मशीन अपने पास अवेलेबल होती हैं, जिससे कोई भी बंदा अपना काम स्टार्ट कर सकता है और लाइफ में ग्रो कर सकता है।
Great, amazing. अगर आप सोच रहे हैं कुछ Business शुरू करने की, अपने घर से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं छोटे लेवल पे ये पैकिंग का काम। और आज की डेट में अगर बात करें, 2-2 रुपए की जो पाउच आती है वो भी आजकल पैक होके ही बिकती है, चाहे टॉफी से लेके मसाले से लेके कुछ भी, चिप्स, नमकीन, कुरकुरे, हर चीज़ों के लिए पैकिंग की जरूरत पड़ती है। सर बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये चीज़ें आ रही है, जैसे कि अभी पता है कि पॉलीथीन बंद हो गई है, तो क्या ये वाली पॉलीथीन भी बंद हुई है?
जी, इस बात को बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ, ये जो मशीन में पॉलीथीन यूज होती है वो 50 माइक्रोन से ज़्यादा होती है और वो 3 लेयर होती है, 2 लेयर होती है।
जी जी, ठीक है, ओके ओके
जो गवर्नमेंट ने बैन किया है वो है LD, जैसे कि पानी के पाउच हैं, जो दूध के पाउच है, इस तरह के जो LD के पाउच होते हैं वो बैन हुए हैं।
okay, right right,
ये 3 layer polythene होती है और ये रिसाइकलेबल होती है, ये रिसाइकल हो जाती है और ये बैन नहीं है।
okay जी, ओके। आप लोगों की जानकारी के लिए सर से मैंने पूछा था कि थोड़ा सा पता चल जाए कि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि जो पैकिंग का काम है वो डाउन हो जाएगा क्योंकि पैकिंग जो पॉलीथीन बंद हो रही है, तो ये वाली पॉलीथीन बंद नहीं हुई है, कंटिन्यू चलता रहेगा। तो बहुत बड़ा स्कोप है कि किस किस तरह की मशीनें कितने रेंज से स्टार्ट है आपके पास।
देखिए सर, हमारे पास मशीन 70,000 से स्टार्ट है, जो सबसे छोटी मशीन 70,000 से स्टार्ट है और मल्टी हेड तक 12.5 लाख रुपए तक हमारे पास मशीन अवेलेबल है।
जी, ओके, यानी बड़ा से बड़ा प्लांट भी लगाना हो तो आप बना के दे देंगे उसके लिए मशीन।
बिल्कुल सर, कितने बड़ा प्लांट लगाइए या 50 लाख तक का प्लांट लगाइए, वो सब हम मैन्युफैक्चरिंग करके देते हैं।
जी ओके सर, मशीन लोग ले लेते हैं और सबसे बड़ी उन्हें परेशानी ये होती है कि मशीन कल के दिन कुछ प्रॉब्लम आती है टेक्निकल, तो क्या बैकअप है उसके लिए?
देखिए, मेरी मशीनों की 1 साल की वारंटी होती है और मैं मशीन के साथ अपना ट्रेनिंग के लिए एक बंदा भेजता हूँ जो ट्रेनिंग देता है कस्टमर को और फॉर्मूला बताता है।
ठीक है, ओके जी जी, ओके,
जो भी प्रोडक्ट आप बताते हैं सबसे मेन होता है फॉर्मूला।
बिल्कुल,
जब मेरा मशीनें जाती है, मेरा बंदा जाएगा, वो मशीनों के साथ एक हेल्पर लेके जाएगा अपना, वहाँ पे किसी बंदे को जो हो उनका वो अपना बंदा देंगे क्लाइंट, उसको ट्रेंड करेगा, हफ्ते 10 दिन रुक के उसको ट्रेंड करेगा, उसको ट्रेनिंग देगा और कैसे प्रोडक्ट बनता है, उसकी लाइफ कैसे बनाई जाती है, पाउच के अंदर कौन सी एयर डाली जाती है, सब कुछ फॉर्मूला वो देता है।
ठीक है, ओके जी
कोई नया क्लाइंट हमारे पास आता है, अब देखिए बड़ी मुश्किल से उसने सर्च करके चलो हमको सर्च कर लिया।
जी सर, राइट,
अब आगे मशीन के साथ और भी बहुत ज़रूरी चीज़ होती हैं, जैसे रैपर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, ट्रेनिंग हो गई।
जी
तो हम क्या करते हैं, कोई क्लाइंट अगर हमारे पास आ गया तो हम उसको एक ही टेबल पे सब कुछ प्रोवाइड कराते हैं।
जी, ओके,
जैसे मशीनरी हो गई, ट्रेनिंग के लिए बंदा हो गया, फॉर्मूला हो गया, और जो रैपर हो गया, अगर वो अपने नाम का कोई ब्रांड निकालना चाहते हैं, रैपर हो गया, उनको कोई सर्टिफिकेट बनवाना जैसे जीएसटी लेना या फूड लाइसेंस लेना, उसके लिए हो गया, वो सारी सुविधा हम उसको प्रोवाइड करते हैं।
जी, ओके। तो यानी कुल मिला के सिर्फ मशीन ही नहीं मिल रही है आपको यहाँ पे, रॉ मटेरियल और जितनी भी लीगल रिक्वायरमेंट है वो सारी चीज़ों के लिए जो जरूरत पड़ेगी वो सारी भी उसमें भी आप हेल्प करने वाले हैं हमारे कस्टमर को।
बिल्कुल सर।
जो ट्रांसपोर्ट की बात करें सर, ऑल इंडिया में हर जगह माल चला जाता है ये आपका?
देखिए सर, मैं तो विदेश तक माल भेजता हूँ, मेरा तो एक्सपोर्ट भी माल होता है।
जी,
इंडिया के लगभग 700 शहरों में मेरी मशीनें लग चुकी हैं।
ओके
लगभग सर्विस की कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे ही मशीनें जाती हैं, अगर आपको कलकत्ता जाना है, बिहार जाना है, ट्रांसपोर्ट में यहाँ से अपने ट्रांसपोर्ट में लिंक है, मशीन वहाँ पे दे देते हैं पैक करके, मशीनें ट्रांसपोर्ट से जाती है, ट्रांसपोर्टिंग चार्ज जो भी होता है क्लाइंट बेयर करता है और वहाँ पे मशीन रिसीव कर लेता है।
जी, ओके
उसके बाद वो मुझे कॉल करता है कि भाई मेरी मशीन आ गई है, बंदा भेज दीजिए। मैं तो कोशिश करता हूँ कि बंदा मेरा जहाँ पे मशीन गई है वहीं से ही उसी इलाके से बंदा भेज दूँ। लेकिन शुरू में जैसे कि मशीन में कोई फॉल्ट हो गया, ट्रांसपोर्ट में कोई छोटी मोटी टूट फूट होगी, उस सामान के साथ बंदे को मैं कंपनी से भेज देता हूँ।
जी। कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन है क्या मशीन का?
नहीं सर, मेरा टर्म कंडीशन पेमेंट का ये है, 20% उनको एडवांस पे करना होता है।
जी ठीक है,
उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं मशीन डेवलप करता हूँ, बनाता हूँ, और जिस दिन मशीन मैं यहाँ से भेजता हूँ, मशीन को क्लाइंट को बुला के ट्रायल कराता हूँ यहीं पे।
जी।
जब क्लाइंट सेटिस्फाइड हो जाता है, मशीन को मैं निकालता हूँ, यहाँ से भेजता हूँ, उस वक्त क्लाइंट को मेरा पूरा पेमेंट करना होता है।
बहुत पुरानी कंपनी, 12 साल मायने रखता है। तो चलिए हम एक एक करके आपको दिखाते हैं यहाँ पे किस किस तरह की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है और कैसे ये मशीन काम करती है। दिखाएं एक एक करके मशीन, जो ये सामने जो रखी हुई है मशीन, ये किस तरह की मशीन है?
सर ये मशीन को FFS machine बोलते हैं। 5 ग्राम से लेके 20 ग्राम की भी होती है और 10 ग्राम से लेके 50 ग्राम की भी मशीन होती है। इस मशीन में आप कोई ग्रेनुअल हो गए या खड़े मसाले हो गए, जैसे जीरा हो गया, काली मिर्च हो गया, लौंग हो गया, इस तरह के आइटम इसमें पैक कर सकते हैं।
ठीक है
10 ग्राम से 50 ग्राम के लिए आप चाय और मसाले पैक कर सकते हैं।
सर, वजन कितना होगा कुल मिला के इसका?
इस मशीन का वजन 250 किलो है सर।
तो ये जो मशीन है सर, नॉर्मल बिजली पे चलती है या अलग से इसके लिए?
जी सर, ये सिंगल फेस मशीन है, इसे आप घरेलू यूज में भी ले सकते हैं, घर पे आप आराम से इसको स्टार्ट कर सकते हैं। सिंगल फेस मशीन है ये।
ये चला के दिखाते हैं आपको किस तरह की ये मशीन काम करती है। ये देखिए, क्या प्रोडक्शन क्या देती है सर ये?
सर ये एक घंटे में 3500 पाउच देती है।
3500 पाउच एक घंटे में। ये देखिए कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं मिनटों में इतने सारे पाउच, ये जितने भी आप देख रहे हैं छोटे छोटे पाउच आप देखते हैं वो आप ऐसे बना सकते हैं। ये देखिए इसकी जो पैकिंग के रॉ मटेरियल है वो भी आप अवेलेबल करा देते हैं लोगों को।
जी सर, रॉ मटेरियल हो गया, रैपर हो गया, ट्रेनिंग हो गई, मैं सब में प्रोवाइड कराता हूँ, फॉर्मूला हो गया, सब चीज़ मैं देता हूँ। कॉस्टिंग की मैं बात करूँ, ये डिफरेंट मॉडल में होती है। जो 5 ग्राम से लेके 20 ग्राम की है वो 80,000 रुपये की मशीन होती है, और जो 10 ग्राम से 50 ग्राम की मशीन है वो 90,000 रुपये की।
दिखाते हैं आपको दूसरी मशीन, ये जो देख रहे हैं सामने, ये थोड़ी सी अलग मशीन लग रही है उनसे। और सर ये क्या कैपेसिटी इसकी ज़्यादा है पैकिंग की?
सर ये साइड सील मशीन है और इसको हम यूज़ में लेंगे, जैसे पान मसाला पैक करना है हमको, या सूखी सुपारी पैक करनी है हमको, या बच्चों का आइटम को चूरन गोली, हिंगोली इस तरह के पैक करने हैं, उस तरह के आइटम के लिए मशीन बनी हुई है।
ठीक है। जी ओके। तो इसमें कितने वेट तक का कर सकते हैं?
सर ये 2 ग्राम से लेके 5-7 ग्राम या 10 ग्राम तक मैक्सिमम होता है इसमें।
प्रोडक्शन सेम है सर जितना वो करता है?
सर प्रोडक्शन इसकी ज़्यादा है, ये एक घंटे में आपका 6000 पैकेट निकालेगा।
6000 पैकेट निकालेगा ये।
जी
ये देखिए किस तरह से पैकिंग तैयार हो जाती है इस तरह से। ये देखिए।
सर इस मशीन को बोलते हैं फुल न्यूमेटिक मशीन। ये 10 ग्राम से लेकर 250 ग्राम तक पैक करेगी और इसमें आप ग्रेनुअल आइटम, पाउडर आइटम, कोई भी आइटम पैक कर सकते हैं, जैसे चाय होगी, मसाले हो गए, कुरकुरे हो गए, नमकीन हो गए, पफ हो गए, मूंग दाल होगी, भुजिया होगी, कोई भी आइटम इसमें आप 10 ग्राम से लेकर 250 ग्राम तक आप पैक कर सकते हैं। और इसकी स्पीड होती है घंटे में 2000 पैकेट होती है। ये फुल्ली ऑटोमेटिक है।
ओके
आपको जैसे लड़ी बनाना है 10 पाउच का, या सिंगल पाउच लेना है, या 20 पाउच की लड़ी बनानी है, उसमें सिर्फ प्रोग्राम डालना होता है।
ओके
ऑटोमेटिक MRP date ये बैच कोडिंग लगी होती है, इसमें MRP date ये करेगी, लड़ी बनाएगी, पाउच में हवा भरेगी और कितना माल निकल गया वो सब काउंट करेंगे और एक घंटे में 2000 पाउच की प्रोडक्शन हमको देगी हम।
ओके। आइए दिखाते हैं हम दूसरी मशीन आपको। सर ये किस तरह की मशीन है?
सर ये फुल न्यूमेटिक मशीन है, इसमें आपको कोई भी आइटम ग्रेनुअल, स्नैक या किराना के कोई भी आइटम इसमें पैक कर सकते हैं आप। फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन, तो जितने पाउच का प्रोग्राम डालेंगे उतने पे ऑटोमेटिक कट करता जाएगा। अभी हमने 2 का डाला हुआ है तो 2 पे ऑटोमेटिक कट होगा,
ओके, तो ये सेट कर सकते हैं और कटिंग भी अपने आप हो जाती है।
अपने आप होती है।
तो ये कंप्लीट देख सकते हैं, ये फुल्ली ऑटोमेटिक आपको मशीन मिल रही है और इसमें कटिंग भी अपने आप होते चली जाएगी। ये देखिए इसकी प्रोडक्शन क्या है सर?
सर एक घंटे में 2000 पैकेट देती है ये।
सर ये आपके 250 ग्राम की होती है
ओके, ये भी नॉर्मल बिजली पे चलेगी।
और नॉर्मल बिजली पे।
जितनी भी ज़्यादातर मशीनें हैं वो सभी नॉर्मल बिजली पे चलेगी। और ये आपको मिल रही है यहाँ पे। क्या प्राइस वगैरह क्या रखी है सर?
सर इस मशीन की कॉस्ट है 1.5 लाख रुपए और इस मशीन को चलाने के लिए एक एयर कंप्रेसर की जरूरत पड़ती है जो 20,000 रुपये का है।
ठीक है,
1,70,000 रुपये का पूरा सेट आता है।
दिखाते हैं एक और मशीन आपको यहाँ पे जो बहुत बड़ी देख रहे हैं आप, ये पैकिंग की मशीन है ये। सर ये जो मशीन है इसमें किस तरह की पैकिंग होती है?
सर इसमें स्नैक्स पैक होते हैं या हाई स्पीड मशीन है। इसकी स्पीड 1 मिनट में 110 पाउच है और एक घंटे में 7,000 के आसपास प्रोडक्शन देती है।
एक मिनट में 110 पाउच।
ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है छोटे पाउच के लिए, जैसे नमकीन है या आपका मूंग दाल है, इस तरह के प्रोडक्ट इसमें पैक होंगे और 110 पाउच की स्पीड देगी है।
ओके, यानी बड़े पैमाने पे प्रोडक्शन करनी हो तो ये मशीन बेस्ट है। ये देखिए इस तरह की है ये। और ये सारा आपको दिखाएंगे आपको।
मैं आज आपको इस मशीन के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक फुल्ली ऑटोमेटिक पैकेजिंग मशीन है। इसको बोलते हैं collar type full packaging machine, जो आपका मिनिमम 50 ग्राम और मैक्सिमम 1 केजी तक ये वजन पैक करती है।
ठीक है,
इसमें आप दालें, चावल, मसाले, चाय पत्ती, चीनी, कुछ भी आइटम पैक कर सकते हो। और जो मार्केट में बच्चों के आइटम आते हैं, कुरकुरे, चिप्स, 5 रुपये वाले, 10 रुपये वाले, 20 वाले, आराम से वो भी सब इजी पैक हो जाएंगे आपका। इसका जो भी आपको मेटल पैक करना होता है, हॉपर में माल भर दीजिए और अपना प्रोग्राम पैनल में डाल दीजिए, अपना आप ऑटोमेटिक मशीन पैक करते हुए निकल जाएगा।
क्या कैपेसिटी कितनी है सर इसकी?
इसका कैपेसिटी आपने मान लो जैसे कि इसमें दालें भरी तो एक बार में आपका 50 केजी दाल इसमें आ जाएगी।
Okay okay okay. और जो प्रोडक्शन है सर कितना पैकिंग कर देता है ये?
हाँ, प्रोडक्शन की बात करें तो ये एक घंटे में आपका 4000 प्रोडक्शन देती है, यानी कि मिनट में 60 से 70 पाउच एक मिनट में बना देती है ये। और इसका इलेक्ट्रिसिटी जो आपकी बात करता हूँ, ये 3 किलोवाट सिंगल फेज की बिजली होती है इसकी। जो नॉर्मल घर की बिजली होती है उसी पर इसको आप ऑपरेट कर सकते हो। आपको एक ज़रूरी और मशीन लेनी होती है जिसको बोलते हैं एयर कंप्रेसर, क्योंकि ये हवा के द्वारा चलती है तो इसके लिए आपको एक एयर कंप्रेसर की जरूरत पड़ेगी। यानी कि एक पैकेजिंग मशीन को चलाने के लिए एक कंप्रेसर लगा करके पूरा सेट मिलता है ये।
ओके, कंप्लीट सेट है ये। और सबसे बड़ी मशीन है अभी जो आपके पास में है ये।
हाँ जी, हाँ जी, इस मशीन में भी हमारे पास काफ़ी वैरायटीज है। एक MS में भी होती है, SS में भी होती है, मिनी कॉलर टाइप भी होती है। ये सारी मशीनें हमारे पास अवेलेबल मिलेंगी।
बात करें प्राइस की तो सर क्या रेंज की होगी ये?
प्राइस की मैं आपको इसको बता देता हूँ, ये मशीन आपकी 3 लाख से स्टार्ट होकर के मात्र 3.5 लाख तक जाती है। और 3.5 लाख के अलावा आपको एक कंप्रेसर लेना पड़ेगा और आपको ये कन्वेयर चाहिए तो कन्वेयर की कॉस्ट अलग से जुड़ेगी। तो इस मशीन की बात करें तो ये मशीन 3.5 लाख रुपए की है, प्लस इस पर एक आपका 3 HP का कंप्रेसर लगेगा, उसकी कीमत 35,000 रुपये है, और एक कन्वेयर जिसकी कीमत 25,000 है।
ओके
मोटा मोटा 4 लाख रुपए में पूरा सेट कंप्लीट मिल जाएगा। पैकेजिंग मशीन है, मिनिमम मात्र 6,000 रुपये से स्टार्ट है, जो कि एक मैनुअल पैडल सीलर मशीन बोलते हैं, वो 6,000 रुपये का होता है। उसमें क्या होता है, वजन मैनुअल एक पाउच में भरो, ओनली सीलिंग के लिए पैडल सीलर पर सील हो जाता है।
जी।
उसके बाद 20,000 रुपये की भी मशीन आती है। उसके बाद ये मशीन आपने देखा होगा, ये 80-80 हज़ार रुपये की मशीन स्टार्ट होती है अपने पास।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ, कुछ और नई चीज़ों के साथ। जय हिंद, जय भारत।